हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों। आज के इस Video में हम बात करने वाले हैं Samsung A12 smartphone के Top 40 Hidden Features के बारे में, जिनको शायद ही आप यूज़ करते होंगे, बट इस Video के बाद आप भी ऑसमली यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि आज की इस Video में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस तरह से Samsung A12 smartphone के काफ़ी सारे Hidden Features को use कर सकते हैं। सो चलिए Video शुरू करते हैं। फाइनली हम अपनी स्क्रीन पर आ चुके हैं और यहाँ पर आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले आपको स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है, इसके बाद सेटिंग पर क्लिक करना है। ट्रिक नंबर वन, यहाँ पर होम स्क्रीन पर क्लिक करना है और यहाँ पर होम स्क्रीन ओनली पर क्लिक करना है और अप्लाई पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके जितने भी एप्लीकेशंस थे वो सारे के सारे यहाँ पर होम पेज पर शो होने लगे हैं। पहले ये सारे यहाँ पर दिख रहे थे बट यहाँ पर आप नहीं दिख रहे हैं। तो दोबारा से यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है और सेटिंग्स में आना है। और दूसरी ट्रिक जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं होम स्क्रीन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप इन सभी एप्लीकेशन को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। सो इस तरह से आपको करने के बाद जस्ट यहाँ पर सेव के बटन पर क्लिक करके आप इनको सेव कर सकते हैं। सो अब चलते हैं तीसरी ट्रिक की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फोल्डर गाइड, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसको भी छोटा और बड़ा कर सकते हैं। ट्रिक नंबर फोर, अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक होम स्क्रीन लेआउट, इस पर जब आप ऑन कर देंगे तो जितने भी ऐप्स हैं ये अपनी जगह से अब नहीं हिल सकते। अब यहाँ से इन पर प्रेस करके आप कहीं भी इनको नहीं ले जा सकते। सो ये अपनी जगह पर लॉक हो गए हैं। इसके बाद वापस अपनी सेटिंग्स में आएंगे, यहाँ पर हाइड ऐप पर क्लिक करेंगे तो आप किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं फ़िलहाल यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो को हाइड करके दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसे ही डन पर क्लिक करेंगे तो वो ऐप हाइड हो जाएगा। वापस अनहाइड करने के लिए वापस इसी हाइड पर क्लिक करना है और इस ऐप पर क्लिक कर देना है, डन पर क्लिक कर देना है तो आपका वो ऐप अनहाइड हो जाएगा। ट्रिक नंबर सिक्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं swipe down for notification panel, इसको जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अब यहाँ से हम नोटिफिकेशन बार को डाउन कर सकते हैं। वापस लॉन्ग प्रेस करके सेटिंग्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे रोटेट टू लैंडस्केप मोड, इसको जैसे ही आप ऑन कर लेते हैं तो आपका मोबाइल फ़ोन बिल्कुल रोटेशन स्थिति में चलने लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप अपने मोबाइल का रोटेट ऑप्शन ऑन करेंगे तो फ़ौरन ही आपका मोबाइल रोटेट हो जाएगा और वापस जब आप इसको रोटेट कर लेते हैं तो ये फिर से वैसे ही हो जाता है। ट्रिक नंबर एट, सो यहाँ पर आपको वाइट गेस्ट पर क्लिक करना है। आपके सामने ये सारे एप्लीकेशन शो हो रहे हैं जो आपके मोबाइल फ़ोन में हैं। सो जिनका भी आप वाइट गेस्ट ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मैं व्हाट्सएप का ऐड करना चाहता हूं तो इस पर क्लिक करना है और ऐड के बटन पर क्लिक करके उसको ऐड कर लेना है। सो यहाँ से आप किसी का भी मैसेज पढ़ सकते हैं और उसको यहाँ से रिप्लाई कर सकते हैं। ट्रिक नंबर नाइन, इसके बाद यहाँ पर आपको वापस आना है और यहाँ पर वॉलपेपर्स पर क्लिक करना है। सो यहाँ से आप वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर माई वॉलपेपर्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो सारे वॉलपेपर्स दे रखे हैं, आप किसी भी एक वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। ट्रिक नंबर टेन, सो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन वॉलपेपर सर्विस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ग्लांस ऑन सैमसंग पर क्लिक कर देना है। सो इससे क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करना है।
स्क्रीन ऑफ करने के बाद जैसे ही आप उसको ऑन करेंगे और जितनी बार भी आप उसको ऑन करते जाएंगे उसमें वॉलपेपर चेंज होते जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितनी बार भी आप इसको प्रेस करते हैं और वापस ऑन करते हैं तो यहाँ पर वो सारे वॉलपेपर्स चेंज होते रहते हैं। सो ये काफ़ी कमाल का फीचर है। सो फिलहाल मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ। यहाँ पर वापस आएंगे और नन पर क्लिक करके इसको हम ऑफ़ कर देंगे। ट्रिक नंबर 11, कलर पैलेट पर क्लिक करना है और यहाँ से आप किसी भी कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे कलर्स जो कि awesome तरीके से यहाँ पर वर्क करेंगे, आप उनको ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर दिख रहा है। इसके बाद हम वापस आएंगे और इसको फ़िलहाल हम ऑफ़ कर देंगे। ट्रिक नंबर 12, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऊपर पावर का बटन आपको दिखाई दे रहा है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ से आप अपने मोबाइल को पावर ऑफ या फिर रीस्टार्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा फीचर है। इसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे, इसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करना है। ट्रिक नंबर 13, यहाँ पर आपको डिस्प्ले पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप डार्क मोड या फिर लाइट मोड दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर सकते हैं। सो डार्क मोड काफ़ी बेहतरीन फीचर है। इससे होता है कि आपकी बैटरी भी सेव रहती है और साथ ही साथ आपको मोबाइल चलाने में आपकी आंखों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सो यहाँ पर आप डार्क मोड पर क्लिक करके इसको ऑन कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 14, यहाँ से ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। इसके अलावा अडेप्टिव ब्राइटनेस पर क्लिक करके आप इसको नॉर्मल भी कर सकते हैं। इससे ये होता है कि जब आप कहीं भी खुले आसमान में होंगे और सूरज की वहाँ पर किरणें पड़ती होंगी तो इसकी ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगी और इसके अलावा जब आप कहीं अंधेरे में होंगे तो इसकी ब्राइटनेस कम हो जाएगी। सो इस तरह से ये काफ़ी अच्छा फीचर है। ट्रिक नंबर 15, सो यहाँ पर आपको फॉन्ट एंड साइज़ पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आप इसका साइज़ छोटा और बड़ा कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 16, यहाँ पर स्क्रीन जूम पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप इसका भी साइज़ बड़ा और छोटा कर सकते हैं। इससे ये होता है कि जो मैसेजेस आप किसी को भेजते हैं या फिर आपको जो मैसेज रिसीव होते हैं उनका साइज़ छोटा और बड़ा हो सकता है। ट्रिक नंबर 17, से यहाँ पर आपको स्क्रीन टाइम आउट पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी स्क्रीन का जो टाइम है उसको ज़्यादा या कम कर सकते हैं। आपकी जो स्क्रीन लाइट है वो किस टाइम कितनी जल्दी आप बंद करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप 30 सेकंड या फिर 1 मिनट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 18, आपको एज पैनल पर क्लिक करना है। यहाँ से क्या होता है कि आपको बैक आना है और यहाँ से आप देख सकते हैं जो स्क्रीन है, स्क्रीन पर आपको यहाँ पर राइट साइड में कुछ स्क्रॉल करना है इस तरह से, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके एप्लीकेशंस कुछ इस तरह से यहाँ पर शो होने लगे हैं। इसके अलावा यहाँ पर नीचे 3 लाइंस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद ऑल ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो आपके वो सारे ऐप्स यहाँ पर इस तरह से शो होने लगेंगे। सो इस तरह से ये काफ़ी बेस्ट फीचर है, आप इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद वापस सेटिंग्स में आएंगे, ट्रिक नंबर 19, नेविगेशन बार पर क्लिक करना है।
यहाँ पर जो आपके होम बटन और बैक बटन जो आपका यहाँ पर नीचे शो होता है उसको आप चेंज कर सकते हैं। सो कैसे चेंज करना है, यहाँ पर ऊपर ऑप्शन आ रहा है बटन्स का, बट नीचे स्वाइप गेस्चर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो लेफ़्ट और राइट से जैसे ही आप उसको स्क्रॉल करेंगे तो आपका वो बैक बटन काम करेगा और नीचे जो आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपका होम बटन वहाँ से काम करेगा। सो इस तरह से ये फीचर काफ़ी बेस्ट फीचर है जो कि काफ़ी सारे लोगों को ये फीचर बहुत पसंद आता है। इसके अलावा नीचे भी आपको और फीचर दिया है, यहाँ पर आप तीन बटन जो हैं उनको इधर से उधर कर सकते हैं। ट्रिक नंबर ट्वेंटी, स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर अकाउंट्स एंड बैकअप पर क्लिक करना है। सो यहाँ से आप अपने किसी भी अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। सो यहाँ से जितने भी आपके गूगल अकाउंट्स हैं वो सारे के सारे यहाँ पर शो होंगे। इसके अलावा व्हाट्सअप का अकाउंट या ट्विटर या इंस्टाग्राम सारे अकाउंट्स यहाँ पर आपके शो होंगे। जिस अकाउंट को भी आप रिमूव करना चाहते हैं जस्ट उस पर क्लिक करेंगे और रिमूव अकाउंट पर क्लिक करके उसको रिमूव कर देंगे। सो ये अकाउंट आपके मोबाइल से परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। ट्रिक नंबर ट्वेंटी वन, यहाँ पर आपको रीसेट पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपने मोबाइल को रीसेट कर सकते हैं। सो आपको किस प्रकार का रीसेट करना है, रीसेट भी कई प्रकार का होता है। आपको अपना पूरा मोबाइल डिलीट करना है तो आप फैक्ट्री डेटा पर क्लिक करके यहाँ पर रीसेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें सबसे बेस्ट फीचर की बात करें तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं auto restart at the set time. आप इसमें जो भी टाइम सेट करते हैं आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली उसी टाइम रिस्टार्ट हो जाएगा। सो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इसमें टाइम सेट कर सकते हैं। संडे वनडे डे भी यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस दिन और जिस टाइम आप अपने मोबाइल को ऑन करना चाहते हैं या रिस्टार्ट करना चाहते हैं आप उस दिन और उस टाइम को सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद में जस्ट डन पर क्लिक कर देना है। और ध्यान रहे आपके मोबाइल में मिनिमम थर्टी परसेंट बैटरी होना चाहिए और अगर आपकी बैटरी कम है तो ऑब्वियसली आपका मोबाइल रिस्टार्ट नहीं हो पाएगा। सो इस तरह से आपको अपनी बैटरी तीस परसेंट रखनी है और साथ ही साथ आपके सिम कार्ड में कोई लॉक नहीं लगा होना चाहिए और अगर आपकी सिम में कोई लॉक लगा हुआ है तो आप यहाँ से उसको ऑन नहीं कर पाएंगे। सो इस तरह से ये भी काफ़ी बेस्ट फीचर है, सो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्रिक नंबर ट्वेंटी टू, यहाँ पर आपको एडवांस फीचर पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको साइड की पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, साइड की का मतलब होता है आपका यही पावर बटन जिससे हम अपने मोबाइल को ऑन और ऑफ करते हैं। सो जब आपको इसको डबल प्रेस करेंगे तो इससे एक ऐप ओपन होता है। आप किस ऐप को ओपन करना चाहते हैं वो ऐप यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी एक ऐप को चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप गैलरी या फिर इंस्टाग्राम या फिर व्हाट्सएप, यूट्यूब, किसी भी एक ऐप को आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने अभी गैलरी को चूज़ किया है और यहाँ पर आपको डबल प्रेस करने के बाद अपने पैटर्न को एंटर करना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने गैलरी ओपन हो चुकी है। सो ये काफ़ी बेस्ट ट्रिक है, यहाँ से आप अपने मोबाइल के किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हैं। ट्रिक नंबर ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं show tool bar after capturing, यानी जब आप स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर नीचे एक टूल बार आपको शो होता है। अगर आप इसको शो करना चाहते हैं तो वहाँ से आप ऑन कर सकते हैं, बट अगर आप इसको शो नहीं करना चाहते तो इसको ऑफ रख सकते हैं। इस तरह से ये भी बहुत ही कमाल की ट्रिक है। बट जैसे ही आप इसको ऑफ कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप अपना स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर ये टूल बार नहीं शो होता है। सो फिलहाल मैं इसको ऑन कर लेता हूँ और मैं आपको दूसरी ट्रिक बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप इस ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं तो इससे क्या होता है कि जो स्क्रीनशॉट आप कैप्चर करते हैं तो नीचे जो यहाँ पर आपको टूल बार शो हो रहा है, यहाँ से जस्ट आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं और शेयर करने के बाद वो स्क्रीनशॉट आपकी फाइल मैनेजर से डिलीट हो जाएगा। ट्रिक नंबर 24, यहाँ पर नीचे आपको फॉर्मेट पर क्लिक करना है और इसमें से आप जेपीजी या फिर पीएनजी, जिस भी पिक्सल्स में आप अपना फ़ोटो चाहते हैं या स्क्रीनशॉट चाहते हैं उसमें यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 25, नीचे आपको डुअल मैसेंजर पर क्लिक करना है। यहाँ से आप किसी भी ऐप को डबल कर सकते हैं, आई I mean mean, दो ऐप बना सकते हैं। जिस ऐप को आप दो बनाना चाहते हैं, दो में यानी टू ऐप्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो उसको इंस्टॉल पर क्लिक करके कंफर्म पर क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पर इंस्टॉलिंग शुरू हो चुकी है और आपका ऐप इंस्टॉल होने के बाद में डुअल ऐप बन जाएगा। सो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से हमारे मोबाइल में ये दो ऐप बन चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल में दो फेसबुक ऐप बन चुके हैं। सो इस तरह से आप भी डुअल मैसेंजर बना सकते हैं। ट्रिक नंबर 26, यहाँ पर आपको मोशन एंड गेस्चर पर क्लिक करना है। सो जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं तो ऑन करने के बाद होता यह है कि आप अपने मोबाइल को जैसे ही अपनी पॉकेट से या कहीं भी रखे हुए मोबाइल को हाथ में लेंगे तो उसकी जो स्क्रीन लाइट है वो ऑन हो जाएगी। ट्रिक नंबर 27, सो जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं, सो अगर आप अपने मोबाइल को ऑन करना चाहते हैं तो जस्ट आपको अपनी स्क्रीन पर डबल प्रेस करना है। आप डबल प्रेस करेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। सो ये भी काफ़ी बेस्ट फीचर है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 28, आप इस ऑप्शन को ऑन कर लीजिए और ऑन करने के बाद होता यह है कि आप अपनी स्क्रीन को अगर ऑफ करना चाहते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर कहीं भी डबल प्रेस करेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑफ हो जाएगी, उसमें लॉक भी लग जाएगा। सो इसको आप ऑसम तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 29, यहाँ पर आपको इसको ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद में इससे होता क्या है कि आप जैसे ही अपने मोबाइल को अपने फेस के सामने लाएंगे तो इसकी स्क्रीन जो है वो ऑन हो जाएगी। सो ये भी बहुत ही ऑसम तरीके से वर्क करने वाली एक ट्रिक है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 30, इसको ऑन करने के बाद होता यह है कि जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई मिस कॉल या फिर मैसेजेस आए हुए होंगे तो जैसे ही आप अपने मोबाइल को हाथ में उठाएंगे तो आपका मोबाइल वाइब्रेट करके आपको बताएगा कि आपके मोबाइल में इससे पहले कोई मिस कॉल या फिर मैसेजेस आए हुए हैं। ट्रिक नंबर 31, यहाँ पर आप इसको ऑन कर लीजिए, टर्न ओवर टू म्यूट। इसको जैसे ही आप ऑन कर लेंगे तो इससे होगा ये, जैसे ही आपके मोबाइल पर कोई फ़ोन या फिर अलार्म बजता है तो आप अपने मोबाइल को जैसे ही उल्टा करके रख देते हैं तो आपके मोबाइल पर बजने वाला अलार्म या फिर फ़ोन साइलेंट हो जाता है। ट्रिक नंबर 32, यहाँ पर फिंगर सेंसर गेस्चर पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओपन नोटिफिकेशन पैनल पर क्लिक कर देना है, इसको ऑन कर लेना है। सो इससे ये होता है कि आपका जो साइड की है ये सेंसर लगा हुआ है, इसको आप स्क्रॉल डाउन या फिर स्क्रॉल अप करेंगे तो आपका जो नोटिफिकेशन पैनल है वो ऊपर और नीचे हो जाएगा। सो ये भी काफ़ी बेस्ट फीचर है जो कि काफ़ी सारे मोबाइल्स में नहीं होता है, बट सैमसंग के कुछ खास मोबाइल्स में ये फीचर बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। सो नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन पर क्लिक करना है। ट्रिक नंबर 33, इसके लिए आपको यहाँ पर स्क्रीन लॉक टाइप पर क्लिक करना है। सो जो लॉक आपके मोबाइल फ़ोन पर लगा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, और उसको जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करेंगे तो यहाँ से आप अपने फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर चूँकि मेरा फिंगरप्रिंट ऑलरेडी ऐड है तो यहाँ पर देख सकते हैं हम इसको ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। फेस भी हमारा यहाँ पर रजिस्टर्ड है, हम इसको भी ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप अगर कोई भी लॉक नहीं चाहते तो यहाँ पर नन पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल से सारे के सारे लॉक को हटा सकते हैं। ट्रिक नंबर 34, यहाँ पर क्लॉक स्टाइल पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आप अपने क्लॉक स्टाइल को सेट कर सकते हैं। काफ़ी सारे क्लॉक स्टाइल यहाँ पर दे रखे हैं और उनके कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं। सो ये भी फीचर बहुत ही कमाल का है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 35, यहाँ पर वाइट गेस्ट पर क्लिक करना है और यहाँ से आप वाइट गेस्ट ऐड कर सकते हैं, जो कि टुडेज़ शेड्यूल या फिर नेक्स्ट अलार्म या फिर वेदर, इस तरह से ये सारे के सारे यहाँ पर वाइट गेस्ट आप ऐड कर सकते हैं। अब ये कैसे दिखते हैं, यहाँ पर आपको अपने पावर के बटन को ऑफ कर लेना है। इसके बाद दोबारा से ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद जो आपको यहाँ पर क्लॉक दिख रहा है, इस क्लॉक को आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। ट्रिक नंबर 36, यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर सकते हैं। जो मोबाइल नंबर इस मोबाइल में नहीं लगा है, अदर कोई मोबाइल नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हैं अपने किसी भी रिलेशन का। क्योंकि ये होता है कि जब आपका मोबाइल कहीं गिर जाता है, कहीं खो जाता है, जिसको भी आपका मोबाइल मिलता है आपका वो मोबाइल वो कांटेक्ट करके आपको वापस कर सकता है, क्योंकि वो कांटेक्ट नंबर आपकी स्क्रीन पर ही वहाँ पर शो होता है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से शो होता है। यहाँ पर जैसे ही फॉर एग्जांपल मैं किसी भी नंबर को यहाँ पर एंटर कर लेता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा है। इस तरह से आप अपने मोबाइल नंबर को ऐड कर सकते हैं। सो ये भी कमाल का फीचर है। ट्रिक नंबर 37, यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स पर क्लिक करना है। अभी हमारे मोबाइल में लेफ्ट और राइट साइड में फ़ोन और कैमरा है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से ये लेफ्ट और राइट साइड में दोनों ऐप हैं। इनको अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे, जो ऐप आप सेट करना चाहते हैं उसको यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको दिखाते हैं कि ये हमारे ऐप सेट हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो फ़ोन और कैमरा दोनों के दोनों यहाँ से जा चुके हैं। इस तरह से ये काफ़ी बेस्ट ट्रिक है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इस ट्रिक का फ़ायदा उठा सकते हैं। अब चलते हैं एडवांस फीचर की तरफ। यहाँ पर आपको फ़ोन पर क्लिक करना है। ट्रिक नंबर 38, इसके लिए आपको कॉल बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। जिस सिम का सेटिंग आप चेंज करना चाहते हैं उस पर क्लिक करना है। आप अपने कॉल का बैकग्राउंड यहाँ से सेट कर सकते हैं। बैकग्राउंड सेट करने के लिए आपको बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। वैसे तो यहाँ पर एक बैकग्राउंड दे रखा है, आप चाहे तो इसको भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप अपने फाइल मैनेजर से कोई अच्छा सा बैकग्राउंड, कोई वीडियो यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है। जैसे ही आप प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आप अपने फाइल मैनेजर से वो वीडियो जो आप ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर लेआउट पर क्लिक करके लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। जो फ़ोन कॉल हमें रिसीव होते हैं वो इस प्रकार से दिखता है, और अगर आप इस तरह से नहीं देखना चाहते और इसमें आप चेंजेस करना चाहते हैं तो सेकेंड ऑप्शन पर क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं। ट्रिक नंबर 39, इसके लिए आपको कॉल अलर्ट्स एंड रिंगटोन्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप इसको ऑन कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जब भी आप कॉल को रिसीव करेंगे, उठाएंगे, तो आपका मोबाइल वाइब्रेट करेगा। और सेकंड ऑप्शन जो है आप उसको अगर ऑन कर लेते हैं, इससे ये होगा कि जब आपका कॉल कट जाएगा तो भी आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। इसके अलावा नीचे का जो ऑप्शन है इसको अगर आप ऑन कर लेते हैं तो जब भी आप फ़ोन को रिसीव करेंगे तो रिसीव करने पर आपको एक टोन सुनाई देगी। और नीचे वाले ऑप्शन को अगर आप ऑन कर लेते हैं तो इससे जब भी आपका फ़ोन कट जाएगा या डिस्कनेक्ट हो जाएगा तो आपको एक टोन सुनाई देगी। और नीचे का जो लास्ट ऑप्शन है इसको अगर आप ऑन कर लेते हैं तो इसको ऑन करने से ये होता है कि जब भी आपको फ़ोन करते वक्त कोई एसएमएस या फिर कोई भी मैसेज रिसीव होगा तो उसका भी साउंड आपको सुनाई देगा। सो ये भी कमाल के फीचर्स हैं, आप इनको ऑन कर सकते हैं जो कि ऑसमली वर्क करते हैं। ट्रिक नंबर 40, इसके लिए आपको नीचे ये ऑप्शन दिख रहे हैं, अगर आप इसको ऑन कर लेते हैं तो जब आपके फ़ोन की बेल बजेगी या रिंगटोन बजेगी तो उसके साथ साथ वाइब्रेट भी करेगा। और इसके अलावा अगर आप नीचे वाले ऑप्शन को ऑन कर लेते हैं तो जो कीपैड है, आप डायलर में जो नंबर्स डायल करते हैं उनकी भी टोन यहाँ से आप ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो कीपैड टोन्स में वाइब्रेट भी होता है, अगर आप उसको वाइब्रेशन भी ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी कमाल के फीचर्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं ट्रिक नंबर 41 की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। अब तक के जितनी भी ट्रिक्स हैं उन सब में से सबसे इंपॉर्टेंट ये ट्रिक है। यहाँ पर आपको caller ID and spam protection पर क्लिक करना है और इसको ऑन कर लेना है। इससे ये होगा कि आपको पता चलता रहेगा कि आपको जो कॉल आ रहा है वो स्पैम है या फिर सही है। सो इस तरह से ये बहुत ही कमाल की ट्रिक है, आप इसको ज़रूर ऑन करें। सो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप इस ट्रिक को ज़रूर अपनाएं और इसको ऑन रखें ताकि स्पैम से रिलेटेड किसी भी चीज़ का आपको ख़तरा ना हो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। सो मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।